दोस्तों, आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत है। Daily करंट अफेयर क्विज में आज हम देखेंगे 29 जनवरी की करंट अफेयर को, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेगी। Daily करंट अफेयर क्विज में मैं आपको डेली 10 मिनट में 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स को कवर कराता हूँ, जो कि पूरे दिन की करंट अफेयर होती है। अगर आप इस वीडियो का नोटिफिकेशन रेगुलर लेना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे कल की वीडियो से क्वेश्चन पूछूंगा, जिसका आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में बताना होगा। दोस्तों, क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने गणतंत्र दिवस पर घोषणा की कि वह 1 अप्रैल से बेरोजगारी भत्ता योजना प्रारंभ करेगा? तो ये मैंने कल की वीडियो में दोस्तों क्वेश्चन को कवर कराया था। जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। हाल ही में भारत और किस देश के बीच संयुक्त अभ्यास वीर गार्जियन 2023 संपन्न हुआ? मेरे प्यारे दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, और पहले क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी जापान। ये आपको याद रखना है। दूसरा क्वेश्चन आता है, हाल ही में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए ऑस्कर नामांकन पाने वाली पहली एशियाई कौन बनी है? दोस्तों, दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, एम यो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा, यानी कि option A is the right answer. तीसरा क्वेश्चन आता है, हाल ही में जैविक गुणवत्ता पर राष्ट्रीय शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है? मेरे प्यारे दोस्तों, तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही, नई दिल्ली में, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा दोस्तों इस क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर 4 आता है, हाल ही में किसे ICC spirit of cricketer award 2022 से सम्मानित किया गया है? तो स्पिरिट ऑफ क्रिकेट अवार्ड 2022 से दोस्तों किसे सम्मानित किया गया है? तो क्वेश्चन नंबर 4 का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी आसिफ शेख को दोस्तों, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 5 है, हाल ही में इन्वेस्टर समिट 2023 में निवेश आकर्षित करने में कौन शीर्ष पर रहा है? दोस्तों पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बिल्कुल सही, झांसी दोस्तों इसमें पहले स्थान पर रहा है, यानी कि राइट आंसर बी रहेगा। दोस्तों एक बहुत ही अच्छी आपके लिए खुशखबरी है कि Only Top Study का दोस्तों ऐप लॉन्च हो चुका है और ऐप का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। इस ऐप में दोस्तों आपको सभी सब्जेक्ट की क्लासेस, यूट्यूब वीडियोस की PDF, ठीक है ना, और डीसीए यानी कि दोस्तों Daily Current Affairs की PDF भी आपको कहाँ पर मिलेगी, Only Top Study app पर मिलने वाली है। तो आप अभी जा कर के दोस्तों डाउनलोड कर लेना, 5 स्टार की रेटिंग कर देना। और आपको अगर आज PDF नहीं मिलती है, मान लीजिए भाई नया ऐप है, तो कुछ चीज़ें आपको समझ में ना आए तो प्लीज़ आप थोड़ा सा पेशेंस रखिएगा, एक दो दिन का समय देना, आपको सारी चीज़ें समझ में भी आ जाएगी और आपको Daily Current Affairs की PDF भी मिलना स्टार्ट हो जाएगी, मास्टर PDF, यूट्यूब PDF सब कुछ मिलना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। और ये हमारी जो मास्टर PDF है दोस्तों, इसको आप परचेज कर सकते हैं, इसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। चलिए छठा क्वेश्चन है, हाल ही में महिला क्रिकेटरों को सम्मानित करने के लिए किस देश ने डेबी हॉकले मेडल शुरू करने की घोषणा की है? दोस्तों छठे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी न्यूजीलैंड, यानी कि सी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। सातवां क्वेश्चन आता है, हाल ही में किस इंडो अमेरिकन को अमेरिकी वायुसेना में ब्रिगेडियर जनरल ग्रेड पर नियुक्त किया है? दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है ये। और सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा राजा जे चारी, यानी कि right answer is option A, ये आपको याद रखना है। दोस्तों आठवां क्वेश्चन आता है, हाल ही में बाजरे की खेती को बढ़ावा देने के लिए एन एम सी जी, आ, सेमिनार का आयोजन कहाँ किया गया? तो आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा मेरे प्यारे दोस्तों? नई दिल्ली इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नौवां क्वेश्चन आता है, हाल ही में वर्ल्ड बैंक ने सबसे गरीब से सबसे तेजी से बढ़ते देश में से एक बनने के लिए किस देश की सराहना की है? तो नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल दोस्तों, आ, इसमें सराहना की गई है बांग्लादेश की, यानी कि ऑप्शन दोस्तों ए राइट आंसर हो जाएगा भाई। दसवां क्वेश्चन आता है, हाल ही में कहा तेरहवीं सदी के होयसला काल का हीरो स्टोन खोजा गया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों क्या रहेगा? दसवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा कर्नाटक में दोस्तों ये खोजा गया है, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा भाई, ठीक है। ग्यारहवां क्वेश्चन आता है, हाल ही में अमेरिकी हमले में आईएसआईएस का वरिष्ठ नेता बिलाल अल सुदानी किस देश में मारा गया? तो ग्यारहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, सोमालिया दोस्तों राइट आंसर रहेगा, यानी कि option A is the right answer. बारहवां क्वेश्चन आता है, हाल ही में स्मारक योजना के तहत सरकार कितने स्थलों को निजी क्षेत्र को सौंप देगी? तो बारहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल मेरे प्यारे दोस्तों एक हज़ार, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा। दोस्तों एक हज़ार स्मारकों को, ठीक है ना, सरकार क्या करेगी दोस्तों, निजी क्षेत्र को सौंप देगी। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन सकता है भाई एग्जाम के लिए। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, निम्न में से किसने ICC men's emerging cricketer of the year 2022 का खिताब जीता है? तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा?
बिल्कुल सही है मार्को जानसन, यानी कि ऑप्शन दोस्तों बी राइट आंसर हो जाएगा भाई। अगला क्वेश्चन आता है, निम्न में से किसने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद द्वारा सर गारफील्ड सोबर्स पुरस्कार जीता? दोस्तों क्वेश्चन नंबर 14 का राइट आंसर रहेगा सूर्य कुमार यादव ने, यानी कि बी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 14 का सही उत्तर। ठीक है भाई, 15 क्वेश्चन है, हाल ही में किसने निधि आपके निकट बड़े पैमाने पर आउटरीच कार्यक्रम शुरू किया है? देखिए 15 का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है ईपीएफओ, यानी कि एम्प्लॉयज प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि दोस्तों राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा पंद्रहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। सोलहवां क्वेश्चन आता है, डेटा गोपनीयता दिवस कब मनाया जाता है? <clears throat> तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए। राइट आंसर इज दोस्तों 28 जनवरी, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, जल जीवन मिशन कितने करोड़ ग्रामीण परिवारों को नल का पानी उपलब्ध कराता है? तो 17 का राइट आंसर दोस्तों क्या रहेगा? ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों 11 करोड़, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर 18 आता है, संयुक्त राष्ट्र ने वर्ष 2023 में भारत की जीडीपी कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया? तो 18वें क्वेश्चन का मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर रहेगा 5.8%, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर 19 है, हाल ही में आयोजित एजीआर पर अंतर सरकारी तकनीकी कार्य समूह के 12वें सत्र का उपाध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है दोस्तों, 19वें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा भारत, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कितने वीरता पुरस्कारों को मंजूरी दी है? तो 20वें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही, 412 को, 412 को दोस्तों, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। देखिए आज का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों, सातवां प्रकृति और पक्षी महोत्सव किस राज्य में शुरू होगा? तो ये आपके लिए एक होमवर्क का क्वेश्चन है दोस्तों। इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बताइएगा, जो इसका करेक्ट आंसर रहेगा वो मैं आपको कल की वीडियो में बता दूंगा। बात आती है दोस्तों आज के क्वेश्चन ऑफ द डे की, तो आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है, शतरंज बोर्ड में कितने वर्ग होते हैं? ठीक है, शतरंज का जो बोर्ड होता है दोस्तों उसमें कितने वर्ग होते हैं ये आपको बताना है। तो जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बता दीजिए, आपके पास 5 सेकंड का समय है।
तो इसका सही उत्तर क्या रहेगा मेरे प्यारे दोस्तों? शतरंज बोर्ड में कितने वर्ग होते हैं? चौंसठ वर्ग होते हैं, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन ऑफ द डे के आंसर का। कल का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन था दोस्तों, हाल ही में किसने पहले वाणिज्य तेल उत्पादन ड्रिलिंग कार्यक्रम का अनावरण किया? तो युगांडा ने दोस्तों किया है, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा भाई। दोस्तों 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की जो PDF है हमारी मास्टर PDF, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है, इसमें आपको सारे सब्जेक्ट मिल जाते हैं, History, Geography, Polity, Economics, Physics, Chemistry, Biology, current affair, Computer. इस PDF का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, हमारी वेबसाइट या व्हाट्सअप नंबर से भी ले सकते हैं। दोस्तों ऐप जिन्होंने अभी तक डाउनलोड नहीं किया है, ऐप पर भी आपको सारी चीज़ें मिलने वाली है, बस थोड़ा सा समय लगेगा, 10-15 दिन में आपको ऐप बिल्कुल बेहतरीन तरीके से सारी चीज़ों के साथ में मिल जाएगा। ठीक है, तो अभी आप डाउनलोड कर लीजिए। जो भी अपडेट होगा दोस्तों, PDF का होगा, मास्टर PDF का होगा, या फिर डेली क्लासेस की PDF का होगा, Daily Current Affairs की PDF का होगा, सबके नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। ऑलराइट, तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much, bye bye everyone, take care.